नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चानल पर दोस्तों कभी आपने सुना है कि नहाते वे वश्यकरन करना जी हाँ एक ऐसा वश्यकरन जिसके लिए आपको किसी चीज की अवशक्ता ही नहीं है बिना सामगरी के स्नान करते हुए वस्यकरन और आपको पता है इस वशीकरन को इस नान करते वे कवने की सलहा क्यों दी गई है यह वशीकरन जो बनाया गया है वो इस नान करते वे क्यों बनाया गया है क्योंकि यह एक ऐसा वक्त है जिस वक्त आपको कोई देख नहीं रहा होता ना कोई देख रहा है, ना कोई सुन रहा है, ना कोई आपको अवास लगाएगा, कोई पुकारेगा भी नहीं और कोई आपसे कुछ नहीं कहेगा, जी हाँ, यह एक ऐसा वक्त है जिस वक्त आप पूर तहां अकेले होते हैं, एक कांट में होते हैं, तो इस समय यह वशीकरण अगर आप करते हैं तो इस विधी को आपको तडिके से कवना है और अगर आपने वशीकरन होने से कोई नहीं रोक सकता कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जो इस वशीकरण की काट कर सके तो आईए बताते हैं कि किस तरह आपको ये विधी करनी है आपको जो है सिबसे पहले इस नाम के लिए जब आप जाएंगे बात्रूम में जाना है तो एक बात का विशेश ध्यान रखे कि आपको श जाहते हैं और 21 जब्बे पानी के अपने उपर डालेने है उस व्यक्ति का ध्यान करते हुए आपको 21 जब्बे पानी के अपने उपर डालेने है और एक मंत्र का जाप करना है जी हां जो मंत्र मैं आपको बताने जा रही हूं उस मंत्र का आपको जाप करना है और वो मंत्र है मैं आपको बताऊंगी कि इस तरह आपको उस adventure का उचारण कवना है और मंतर का उचारण करते ही उसके मांत्र एक या दो घंटे और वह व्यक्ती पूरी थरह आपके वश्च में हो जाएगा है यह बताते हैं मंत्र किया है 3-3-3 3-3-3 यह एक प्रचंड मंत्र है प्रचंड मंत्र का प्रियोग आपको नहाते वक्त पानी डालने के बाद इस मंत्र का जो है उचारन कवना है और इसके एक दो घंटे बाद वह इंसान वह शक्स वह सदस्य है जो भी जिस पर भी आपने ये वशेकरन किया है वो पूरी तरह आपका हो जाएगा और आपके पास आजाएगा और हमेशा के लिए सर्फ और सर्फ आपका ही रहेगा आपकी कही बात उसे सच लगेगी दूसरों की कही बात उसे जूट लगेगी कोई उसे कुछ भी कहले वो सर को अपना बना सकते हैं जय माता दी दोस्तों